कर देगी।
एक तरफ तेजस्वी जी जन विश्वास यात्रा निकाले हैं तो वहीं दूसरी तरफ पार्टी के नेता लोगों का विश्वास लगता है खो रहा है। कल संगीता जी पार्टी बदल ली हैं।
नहीं नहीं, देखिए, आप आप ही समझ लीजिए, भारतीय जनता पार्टी लोकतंत्र को लोकतंत्र में बदल दिया है। और ये जो कहा करते थे भ्रष्टाचार के संबंध में, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वयं कहते थे कि भ्रष्टाचार में भी आदर्श होता है। उसी आदर्शवादी अशोक चौहान को ये अपने पार्टी में ले गए, उनको राज्यसभा में भेजने का काम किए। अजीत पवार के संबंध में इन्होंने कहा कि सत्तर हज़ार करोड़ का घोटाले, देश देश का सबसे बड़ा घोटालेबाज, उसको आपने चार दिन बाद डिप्टी सीएम बनाया। तो देश की जनता भी देख रही है, देश की जनता भी समझ रही है कि आप, चूँकि आपको लगा था कि हम जनता के बीच में अपना इमेज बनाने में सफल रहे, लेकिन जब आपको लग गया कि हम धर्म और भरम की राजनीति भी चला रहे हैं, तब भी लोग हमको स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं। तो इसीलिए आप हमारे, उनके उनके सभी पार्टियों में जो आप सेंधमारी कर रहे हैं और जो गुजरात का थैली बांटने का काम कर रहे हैं, वो ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। अब देश में चलेगा तो लोकतंत्र और लोकतांत्रिक व्यवस्था चलेगा, देश में चलेगा तो वैसी शक्तियों को समाप्त करने का अभियान चलेगा जो शक्तियाँ लोकतंत्र और लोकतांत्रिक प्रक्रिया को कमज़ोर कर रही है और उस शक्तियों को कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी बल दे रही है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के प्रति जो आम लोगों का विश्वास है वो डिग चुका है। अब आम लोग भारतीय जनता पार्टी के प्रति कहीं भी विश्वास नहीं करते हैं, कहीं भी इनके सोच के साथ नहीं खड़े हैं। इसीलिए ये तोड़ फोड़ पर राजनीति करके अपना विश्वास जमाना चाहते हैं, लेकिन अब इनके प्रति किसी का विश्वास नहीं है और ये तोड़ फोड़ करने वाले खुद ही समाप्त हो जाएंगे, क्योंकि इनके यहाँ जो विचार के और कहीं ना कहीं स्वार्थ के बीच जो टकराव चल रहा है वो अधिक दिनों तक नहीं चलने वाला है। और हमेशा विचार जीतता है, स्वार्थ हारता है। तो स्वार्थ वाले लोग जो भी जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी में, उनको हार निश्चित है और विचार जो हमारे साथ टिका हुआ है, जो हमारे साथ है, वो जीतेगा।
तेजस्वी यादव जी को जमीन की सच्चाई पता नहीं है, कभी राजनीति में संघर्ष नहीं देखा, सोने का चम्मच लेके आए और सीधे डिप्टी सीएम बन गए। ये बिहार का दुर्भाग्य है कि एक अनपढ़ आदमी आठवां पास बिहार का डिप्टी सीएम बन गया और जनता के बीच में जाके माई बाप कर रहा है, हमको हटा दिया। अरे क्यों नहीं हटा देगा? जनता बिल्कुल सुपड़ा साफ करने वाली है। बिहार में अब अनपढ़ों की बात नहीं चलेगी। बिहार में पढ़े लिखे लोग बिहार की सत्ता को चलाएंगे। बिहार को अब उस स्थिति में नहीं ले जाना है, वो चरवाहा विद्यालय वाली दौड़ में नहीं ले जाना है। बिहार में मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज ये सब खुल रहे हैं। बिहार के बच्चे, गांव, गरीब, किसान, मजदूर सभी के बच्चे इंजीनियर, डॉक्टर, प्रोफेसर बनेंगे। ये लोग जो मैसेज देना चाहते हैं उसमें वो सफल नहीं होने वाले हैं।
आरजे आरजेडी के तरफ से अब कहा जा रहा है कि बीजेपी का जनता में साख नहीं रहा, वो वोट पैसे के दम पर विधायक खरीद रही है।
भारतीय जनता पार्टी का साख है या नहीं है ये उनको भी पता चल रहा होगा।
कह रहे हैं पैसे के दम पे खरीद रही है बीजेपी विधायक।
बीजेपी पैसे के दम पर उनासी सीट हम पैसे के दम पर ले आए थे।
सुपड़ा साफ हो जाएगा। पंद्रह में बाईस सीट पर आए थे, इस बार नीतीश कुमार जी और हम लोग सब साथ हो गए हैं। बीस सीट भी नहीं आने वाली है। तेजस्वी यादव जी को पता होनी चाहिए, वो तो नीतीश जी के कृपा से फिर से दोबारा आ गए, नहीं तो ऐसे लोगों की बिहार की जरूरत नहीं है। नीतीश जी ने क्या कहा, दो बार इनको सुधारने का प्रयास किया, लेकिन ये लोग गड़बड़ करने वाले लोग हैं।
इस पे भी कहा जा रहा है कि राजनाथ सिंह, अमित शाह, मोदी सब आ रहे हैं तेजस्वी से भिड़ने खाली।
राजनाथ सिंह जी, अमित शाह जी और माननीय नरेंद्र मोदी जी भी आ रहे हैं।
बोल रहे खाली तेजस्वी से भिड़ने ये लोग आ रहे हैं।
ये राजनीति, ये सब कुछ, सब लोग आ रहे हैं कुछ देने के लिए बिहार को। हम लोग जब भी बिहार में माननीय नरेंद्र मोदी जी आए या हमारे पार्टी के कोई भी नेता आए, बिहार के विकास की बात की। आज इनका सत्ता चला गया तो ये माई बाप कर रहे हैं, क्या सत्ता में रहते तो जाते क्या माई बाप करने के लिए? सत्ता छीनी गई है तब तो माई बाप कर रहे हैं। सत्ता इनको चाहिए केवल लूट करने के लिए चाहिए। बिहार में जिस प्रकार का माहौल बनाया था तो एनडीए ने सोचा, सबने मिलकर विचार किया, बिहार को बचाना है, बिहार को जंगल राज, गुंडा राज से मुक्ति दिलवाना है, वो काम किया गया। माई बाप करने से बिहार की जनता सत्ता नहीं देगी।